Hello दोस्तों, welcome back to our YouTube channel. तो जैसा कि आपको पता है UP Metro की क्लासेस चल रही हैं रेगुलरली। तो इससे पहले हमने पढ़ा था मात्रकों की पद्धतियाँ एवं मापन की इकाइयाँ, ठीक है। आज के लेक्चर में पढ़ेंगे हम मेजरमेंट टूल, ठीक है। मेजरमेंट टूल क्या-क्या होते हैं, इनसे भी क्वेश्चन बनता है, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल ये बोरिंग टाइप के चैप्टर चल रहे हैं, आगे बस आने वाले हैं एक दो चैप्टर और है, इसके बाद इंटरेस्टेड चैप्टर आ जाएंगे। तो कल हमने पढ़ा था मात्रकों की पद्धतियाँ एवं मापन। तो मापन क्या होता है आप जानते ही हो, ठीक है। मापन पढ़ा था, मापन की विधियाँ, डायरेक्ट मेजरमेंट, इनडायरेक्ट मेजरमेंट और तुलनात्मक मेजरमेंट। डायरेक्ट मेजरमेंट में जो डायरेक्ट रीडिंग दे दें, ठीक है, और इनडायरेक्ट में ट्रांसफ़र करके जो रीडिंग, जैसे इलेक्ट्रॉनिक वेट मशीन हो गया, ठीक है, कैलिपर हो गया, तो ये इनडायरेक्ट मेजरमेंट। और जो वर्नियर कैलिपर्स है, स्क्रू गेज है, तो ये क्या है, ये डायरेक्ट मेजरमेंट टूल है, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। इसके बाद हमने पढ़ा था मापन की पद्धतियाँ, क्या-क्या पद्धतियाँ हैं, C G S, F P S, M K S, तो ठीक है, ये सब पढ़ लिया है। मूल राशियाँ पढ़ी थी, व्युत्पन्न राशियाँ पढ़ी थी, ठीक है। तो ये आपको सब पता होना चाहिए जनरली, ठीक है। तो आगे चलते हैं, तो स्टार्ट करते हैं मापक यंत्र, ठीक है, मेजरमेंट टूल। तो इसमें क्या है, पहला टूल है हमारा स्टील रूल, ठीक है। तो स्टील रूल देखते हैं क्या है, स्टील रूल किसका बना होता है, मेनली ये हाई कार्बन स्टील का बना होता है, ठीक है। जो स्टील रूल होता है वो हाई कार्बन स्टील का बना होता है, स्टेनलेस स्टील का बना होता है, स्प्रिंग स्टील का बना होता है। तो पूछ सकता है स्टील रूल किस मटेरियल का बना होता है, तो ये हाई कार्बन स्टील का बना होता है, ठीक है। तो आगे चलते हैं, तो आगे बात करते हैं इसके साइज की। इसका साइज कितना होता है, तो साइज होता है डेढ़ सौ एम एम से तीन सौ एम एम, ठीक है। तो ये तो पता चल गया आपको ये मेजरमेंट टूल है, लेकिन क्वेश्चन ऐसे भी पूछ सकता है कि ये, अ, डायरेक्ट मेजरमेंट टूल है कि इनडायरेक्ट है, ठीक है। तो ये कैसा है, डायरेक्ट मेजरमेंट टूल है, ठीक है। अच्छा, इसके टाइप देख लो, इसके टाइप क्या क्या है। पहला टाइप है स्टैंडर्ड स्टील रूल। इसकी जो लीस्ट काउंट होती है, अल्पतमांक, वो होती है पॉइंट फाइव एम एम या एक बट्टे चौंसठ इंच, ठीक है। अच्छा, फ्लेक्सिबल स्टील रूल दूसरा हो गया, तो ये किस मटेरियल का बना होता है, ये स्प्रिंग स्टील का बना होता है, ठीक है। अच्छा, नैरो रूल्स, ये क्या होता है, नैरो से समझ में आ रहा है, मतलब पतले सकरे सकरे स्थानों में माप लेने के लिए यूज किया जाता है नैरो, ठीक है। इसकी चौड़ाई फाइव एम एम होती है, ठीक है। तो आगे चलते हैं श्रिंकिंग रूल्स, ठीक है। ये क्या होता है, ये देखो श्रिंकिंग रूल, इसका उपयोग किसमें किया जाता है, पैटर्न मेकिंग में किया जाता है, ठीक है। इसमें जो खाने होते हैं वो सामान्य साइज से बड़े होते हैं थोड़े। इसके खाने एक बट्टे दस इंच से सात बट्टे सोलह इंच तक प्रति फुट बड़े होते हैं, ठीक है।
इसका उपयोग पैटर्न मेकिंग में, मोल्डिंग शॉप में और गर्म वस्तुओं के मापन में। तो देखो ये पूछ सकता है क्वेश्चन ऐसे कि मोल्डिंग शॉप में किस मेजरमेंट टूल का उपयोग किया जाता है, तो ये क्या है, श्रिंकिंग रूल का, ठीक है, श्रिंक रूल। तो ऐसे ही पूछा श्रिंक रूल में, श्रिंक रूल से, श्रिंक रूल का उपयोग कहाँ किया जाता है, ठीक है, गर्म वस्तुओं के मापन में ऑप्शन दे देगा और ठीक है, उसके हिसाब से आपको सही लगा के आना है। अच्छा, की सीट रूल, की सीट रूल क्या है, वर्गाकार सतहों पर रेखाएँ खींचने में। की सीट रूल का उपयोग वर्गाकार सतहों पर रेखाएँ खींचने में किया जाता है। अच्छा, कैलिपर वो हो गया अपना, स्टील रूल हो गया, स्टील रूल के टाइप हो गए। अब कैलिपर्स आ गया, मेजरमेंट टूल कैलिपर्स, ये दूसरा टूल है, ठीक है। तो इसमें क्या है, कैलिपर्स क्या है वो मैंने बता ही दिया, इनडायरेक्ट मेजरमेंट टूल है, ठीक है। इसका उपयोग किसमें, दूरी स्थानांतरित करने में किया जाता है। और ये किस किस मटेरियल का बना होता है, तो देखो मिल्ड स्टील का और high carbon steel, mild steel और हाई कार्बन स्टील का बना होता है। इसके जो टाइप होते हैं, टाइप तीन टाइप से हैं। देखो बनावट के अगर आधार पर की जाए तो फर्म जॉइंट और स्प्रिंग जॉइंट, ठीक है, फर्म जॉइंट और स्प्रिंग जॉइंट। स्प्रिंग जॉइंट क्या है, एक्यूरेसी अच्छी होती है इसकी। अच्छा, कार्य के आधार पर देखी जाए तो कार्य के आधार पर आउटसाइड कैलिपर्स और इनसाइड कैलिपर्स, ठीक है। इसमें क्या होता है, आउटसाइड कैलिपर्स में इसका आकार इस टाइप से होता है, ठीक है, ये देख लेना आकार किस टाइप से होता है, ठीक है। तो ये क्या आउटसाइड से जो है आ रहा है, ये भारी मापों के लिए यूज किया जाता है, ठीक है। इनसाइड में क्या होता है, किसी खांचे या ग्रोव की माप के लिए, ठीक है। अच्छा, ऑड लेग कैलिपर्स, इसमें क्या होता है, इसे हॉर्मा, इसका जो दूसरा नाम है, ठीक है, दूसरे नाम से जाना जाता है हार्माफ्रोडाइट और जेनी कैलिपर्स के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो इसका यूज कहाँ किया जाता है, किसी भी जॉब के समांतर रेखाएँ खींचने में, ठीक है। इसमें क्या होता है, एक साइड फिक्स होती है और उसको एक जगह रख के दूसरी लाइन खींची जाती है उसी के समांतर, तो बढ़ाते जाते हैं आगे तो लाइन खींचती जाती है, ठीक है, समांतर लाइनें खींची जाती हैं। अच्छा, नोट देख लो, नोट क्या है, कैलिपर्स का जो साइज होता है वो रिवेट सेंटर से और गेजिंग पॉइंट की दूरी तक लिया जाता है, ठीक है। जो कैलिपर्स का साइज होता है वो रिवेट सेंटर से, जैसे मान लो ये है कोई, ये रिवेट लगी है और यहाँ से एक साइड में ये है और एक साइड में ये है, ये क्या है, ये यहाँ पे फिक्स रहता है, ठीक है, और ये लाइन खींचता है यहाँ से, तो ये इसकी जो साइज होगी वो रिवेट, ये रिवेट सेंटर है, ठीक है, रिवेट सेंटर से और ग्रे गेजिंग पॉइंट, तो गेजिंग पॉइंट ये है, जो इसकी साइज ये होगी, ठीक है।
आगे तीसरा जो है मेजरमेंट टूल वो है ट्राई स्क्वायर, ठीक है, गुनिया। तो ट्राई स्क्वायर इस टाइप का होता है, ये देख लो। इसमें क्या है, ये ब्लेड है, जो ब्लेड किसका बना होता है, हाई कार्बन स्टील का, और ये 90 डिग्री के एंगल पे होता है। अच्छा, जो स्टॉक है वो कास्ट आयरन या एल्यूमिनियम का बना होता है। तो देखो ये लिखा हुआ है और सारी पॉइंट लिखे हैं, ठीक है, सभी पॉइंट लिखे हैं और पूरा डिटेल में है। किसी भी एग्जाम का जो ITI से मेंटेनर, ठीक है, कोई भी एग्जाम देना चाहते हो तो उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पूरा है लगभग। ये जल्दी वीडियो इसलिए हो रही है क्योंकि ये लिखना नहीं पड़ रहा है, डायरेक्ट लिखा हुआ है, उसी में देख के बस हो रहा है, ठीक है। तो इसी तरह वीडियो डालेंगे और आपको अगर कोई भी डाउट होता है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, ठीक है। इसकी सहायता से क्या है, ये ट्राई स्क्वायर है, ठीक है। इसकी सहायता से ये आपने यूज किया हो तो ठीक है, वरना क्या है, इसकी सहायता से क्या होता है, जॉब के समकोण की जांच की जाती है, ठीक है। और 90 एंगल पे रेखाएं खींची जाती हैं। जैसे हम रेखा खींचते हैं तो वो 90 एंगल पे स्केल से सिर्फ नहीं खींच सकते, ठीक है, कुछ इधर उधर हो जाती हैं, लेकिन इससे क्या होता है, बिल्कुल एक्यूरेट 90 एंगल पे रेखाएं खींची जाती हैं। जॉब की इससे समतलता की भी चेकिंग की जाती है, कोई समतल है कि नहीं है पदार्थ, ठीक है। अच्छा, बेवल प्रोटेक्टर क्या होता है, बेवल प्रोटेक्टर आपको डायग्राम में दिख रहा होगा, ठीक है, ये है बेवल प्रोटेक्टर। इसकी जो अल्पत लीस्ट काउंट होती है वो वन बाई ट्वेल्व डिग्री या फाइव मिनट, ठीक है, तो ये इसकी अल्पतमांक होती है। अच्छा, मटेरियल क्या, इसमें मटेरियल कौन सा यूज किया जाता है, तो वो हाई कार्बन स्टील यूज किया जाता है, ठीक है। अच्छा, आगे देखो नोट, स्टैंडर्ड मापों में 20 डिग्री सी, मतलब स्टैंडर्ड मापों को जब हम मापते हैं तो वहाँ पे टेम्परेचर कितना होना चाहिए, 20 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। अगर इससे ज़्यादा होगा काफ़ी तो क्या होगा, जो मापेंगे वो एक्यूरेट नहीं आएंगे, क्योंकि ज़्यादा टेम्परेचर में कोई भी जो पदार्थ होते हैं वो क्या होते हैं, थोड़ा उनका प्रसार होता है, ठीक है, टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो। स्टैंडर्ड जो टेम्परेचर है वो 20 डिग्री होना चाहिए, तो उसमें जो मापते हैं वो एकदम स्टैंडर्ड एक्यूरेट आती है। ट्राई स्क्वायर से चेक की गई परिशुद्धता टेन एम एम लंबाई पर point zero zero two M M होती है, ठीक है। तो देखो ट्राई स्क्वायर से जो चेक करते हैं परिशुद्धता दस एम एम लंबाई पर, तो वो point zero two two M M होती है, ठीक है। तो हाँ, यहीं तक ख़त्म होता है अगला लेक्चर, ठीक है, जल्दी अपलोड किया जाएगा। तो कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, और thank you for watching video.